So now Brightcom group limited, आप देखें यहाँ पर ना forensic audit की बहुत चर्चा है कि जो एक notification आया है बीएसई पर, वो यहाँ पर forensic audit बताया जाता है। SEBI forensic audit, SEBI forensic audit, ये सब शब्द उसमें लिए गए हैं। क्या वो notification जो आया है वो एक forensic audit के रिगार्डिंग है या नहीं है, कम से कम ये भी तो समझ लिया करिए। forensic audit कैसा आएगा जरा आप ये भी समझिएगा कि जब आएगा तो किस तरीके का आएगा। तो वो देखिए जिस तरीके का आपका ये सो कॉल्ड नोटिस आया था, सेम टू सेम इसी तरीके का आया forensic audit लिखकर, राइट। तो ध्यान रखिएगा। तो अभी जो notification है वो एक्चुअल में क्या है उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आज तो ये हम अभी ये डिस्कस कर रहे हैं, शाम को लमसम लमसम हम छः सात बजे के आसपास हम बात करेंगे जो नंबर्स हैं वो कैसे आने हैं। मेरी एक्सपेक्टेशन यहाँ पर जो है ना, इतने दिनों से आपकी एक्सपेक्टेशन मैंने ले ली, अब मैं अपनी एक्सपेक्टेशन रखने वाला हूँ कितने आंकड़े यहाँ पर जो है ना रेवेन्यू पूरे साल का छूने वाला है, क्यों छूने वाला है, कैसे, उस सब की एक डिटेल चर्चा जो है ना वो हम शाम को करेंगे। तो अभी इस इसे notification जरा समझ लेते हैं। सो अभी आपके सामने ये रहा notification. अब इस notification के अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा चर्चा भी होनी चाहिए। कुछ चीज़ों का सुधार किया है मैनेजमेंट ने, वो क्या किया है हम डिस्कस करेंगे आगे इस notification को पढ़ने के बाद। ज़रा देखते हैं कि यहाँ पर तो देखिए सेबी के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, पूरे साल का जो है ना वो ब्यौरा देना पड़ता है। यहाँ पर एनुअल सेक्रेटरियल कंप्लायंस रिपोर्ट ये है, कंप्लायंस ऑफिसर की तरफ से यहाँ पर जारी करी गई है, सीधा सीधा यहाँ पर ये है। तो अभी यहाँ पर जो है ना, अगर आपको यहाँ पर सेबी और सेबी जैसे नाम अगर यहाँ पर मिल, मिल जाते हैं, सेबी सर्कुलर नंबर ये वगैरह वगैरह, ये सेबी के नियम कानून है, इसके हिसाब से कंपनी को चलना पड़ता है, इसके हिसाब से आपको जारी करनी पड़ती हैं सारी रिपोर्ट्स, ये सेबी की तरफ से। तो सेबी का नाम मिल जाना इसका मतलब ये नहीं है कि forensic audit आ गया या सेबी के लिए कुछ ये कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये नॉर्मल, जो कि मैंने कहा था नॉर्मल है, नॉर्मल है बिल्कुल, ये नॉर्मल notification है, हर कंपनी को कहीं ना कहीं जारी करनी पड़ती है अपने अपने हिसाब से, ठीक है ना। इसमें पूरे साल का ब्यौरा होता है। जरा देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर कंपनी का यहाँ पर नाम है कंपनी सेक्रेटरी का, आज श्रीधर, प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी। यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर लिखा गया है secretarial compliance report of Brightcom group limited for the financial year end March इकतीस दो हज़ार तेईस। तो फाइनेंशियल ईयर का जो एंड है उसके चलते यहाँ पर ये notification जारी किया गया है। सारे मेन पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये कंपनी का एड्रेस वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें यहाँ पर लिखी गई। Doctor R Sridhar company secretary in practice have examined A B C D, ये सारे के सारे पॉइंट्स जो है ना ये लिखे हुए हैं। अब इसमें क्या क्या आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर देखिए, तो ऑलमोस्ट ये सारे पॉइंट्स जो है ना मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। यहाँ पर किसका क्या तबादला हुआ भैया, जो सेक्रेटरी यहाँ पर, सॉरी माफ कीजिएगा, शुरू से देख लेते हैं जरा।
यहाँ पर जो भी डिस्क्लोजर है वो यहाँ पर बताया गया है कि कंपनी ने किस तरीके से डिस्क्लोजर किए हैं, क्या नियम कानून के हिसाब से डिस्क्लोजर किए हैं। आपके जो वारंट इशू जो करे गए थे उसके ऊपर यहाँ पर बी बी यहाँ पर जो लाइन है ना बी पॉइंट, उसमें देखने को मिला है छह लाख इक्विटी शेयर्स यहाँ पर वारंट जो है कन्वर्ट करे गए थे अक्टूबर दो 2022 को। क्यों करे गए थे? क्योंकि यहाँ पर वारंट इशू करे गए थे 15 अप्रैल 2021 को, 18 महीने यहाँ पर जो है ना लग चुके हैं इसको कन्वर्ट होने में। इसके बाद acquisition of shares and take overs बाकी वगैरह वगैरह। अब यहाँ पर डी में क्या लिखा है, बायबैक ऑफ सिक्योरिटीज। तो बायबैक तो कुछ हुआ नहीं है, तो इस पीरियड में बायबैक कुछ नहीं हुआ है, उसमें ना लिख के आएगा एन डैश ए। बाकी यहाँ पर जो है ना share waste employ beneficial and यहाँ पर जो है ना इक्विटी विक्विटी जो भी है, तो वो यहाँ पर सारे के सारे जो पूरे साल में जो हुआ है वो यहाँ पर ब्यौरा दिया गया है। कंपनी के जो डायरेक्टर है उनका यहाँ पर जो है ना अपॉइंटमेंट येस लिख के आएगा, वहां पर जहां पर नो होगा वहां पर नो लिख के आएगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर दी गई हैं, वो बहुत ही ज्यादा नॉर्मल है, हम सब उसके बारे में जान चुके हैं, उसमें टाइम खवाने वाली कोई चीज़ ही नहीं है। तो ये रहा यहाँ पर रेजिग्नेशन ऑफ है ऑडिटर्स बाकी वगैरह वगैरह, ये रहे देखो, ये यहाँ पर लिख के आ रहे हैं रीअपॉइंटमेंट एंड एंड ऑडिटर, तो यहाँ पर ना लिख के आया। बाकी ये सारे पॉइंट रहे, बाकी सब कुछ वही है, सब कुछ वही है जो हम डिस्कस कर, कर चुके हैं। ये कोई यहाँ पर जो है ना forensic audit नहीं है। तो ये रहा यहाँ पर। अब जो रेजिग्नेशन हुए हैं बाकी वगैरह वगैरह, इनसाइडर ट्रेडिंग यहाँ पर जो है ना उस पर रोक लगी थी, यस। बाकी सारे सारे के सारे डिस्क्लोजर हैं, उसमें कुछ भी नया नहीं है। लास्ट में आप यहाँ पर जो है ना वर्ड पढ़ देंगे सेबी एबी का, तो उससे कुछ लेना देना नहीं है, ये पूरे साल का ब्यौरा है। और यहाँ पर लास्ट में ना यहाँ पर यहाँ पर प्रैक्टिसिंग ऑफिसर का नाम और सील, बस। तो ये पूरे साल का ब्यौरा है भैया, ये कोई forensic audit का रिपोर्ट नहीं है। forensic audit का रिपोर्ट रिपोर्ट जो आएगा वो ऊपर लिखा होगा forensic audit. उससे पहले अगर कोई कहता है forensic audit, बातों में मत आया करिए। यहाँ पर बस यही है, नॉर्मल है, जो कि मैंने आपसे कहा था कमेंट सेक्शन में, नॉर्मल है, आपने पूछा नॉर्मल है, मैं पढ़ चुका था ये पहले। अब इसमें अच्छा क्या था, देखिए पहले क्या करता था ब्राइटकॉम ग्रुप का मैनेजमेंट, बीसीजी का मैनेजमेंट जो है ना वो अपना एक कंप्लायंस ऑफिसर लिख देता था ऊपर, जो फर्रा जो है ना नीचे जो सारी चीजें हैं वो अपनी तरफ से बनाकर यहाँ पर जो है ना भेज देता था और उससे काम चल जाता था। अब क्या है, जो एक रिपोर्ट आई है वो सीधा सीधा उस कंप्लायंस ऑफिसर की तरफ से ही आई है, राइट। तो ये एक अच्छी बात है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में थोड़ा सा सुधार देखने को मिल रहा है, ये एक अच्छी बात है। forensic audit के नाम पर कुछ भी यहाँ पर जो है ना सुनना नहीं है। जब forensic audit का रिपोर्ट आएगा एकदम यहाँ पर जो है ना सीधी तरीके से बात करना स्टार्ट कर देंगे। अभी कोई भी रिपोर्ट जारी नहीं हुई है, इसको लेकर मिसगाइड मत होइए, यहाँ पर सारी चीज़ों का ध्यान दीजिए करें। यहाँ पर बहुत सारी रिपोर्ट्स यहाँ पर चलती रहेंगी, हर कंपनी के ऊपर कुछ ना कुछ रिपोर्ट आती रहती है, व्हाट्सएप पर कहीं कुछ ना कुछ चलता रहता है। इसमें आकर यहाँ पर जो है ना भय मत जाइएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस हुए हैं, देखिए यहाँ पर पी रेशियो तो वैसा का वैसे ही है स्टॉक की, लेकिन यहाँ पर इंडस्ट्री थोड़ा सा रिकवर हुआ है। वो क्यों हुआ है? IT stocks के अंदर तेजी बनी है और इंडस्ट्री और बढ़ेगा तो उससे यहाँ पर जो है ना इस पी रेशियो पर पता चलेगा कि इंडस्ट्री के कंपैरिजन पी रेशियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड है इस कंपनी का। बाकी सारी चीज़ें सही हैं, बाकी वगैरह वगैरह। इन एक अंडर वैल्यूड की जो झलक है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी अगर ये यहाँ पर इंडस्ट्री और ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो ये आप समझ रहे हैं। बाकी बुक वैल्यू का मुझे नहीं पता कैसे यहाँ पर क्या हुआ है, 33.31 यहाँ पर शो कर रहा है। क्या यहाँ पर जो है ना वो बढ़ता रहता है क्या? ऐसा तो मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए, शायद कुछ कमी अमी होगी। लेकिन जब हमने पिछली बार बात करी तो 32 पॉइंट समथिंग का पी बुक वैल्यू पर शेयर था, अभी 33.31 का बुक वैल्यू पर शेयर है। वो पता नहीं कैसे यहाँ पर चेंज हुआ है, इसका कोई अंदाजा नहीं है। सो ये रहा यहाँ पर सारी बात है। बाकी मैं आपको एक अलर्ट कर दूं, कल कल मेरे ख्याल से कल मैंने बताया था या परसों बताया था मैंने डेढ़ सौ रुपये जाने का क्या क्या रीजंस है कि डेढ़ सौ रुपये जा सकता है, कब जा सकता है, क्या रिपोर्ट चाहिए, forensic audit चाहिए। अब देखिए पुराने जो इन्वेस्टर्स हैं, जो कि हम सब लोग डिस्कस करते हैं लगातार फ्लो में, ठीक है ना, हम कोई एकदम उठाकर नहीं रख देते, हर चीज़ फ्लो में चली है। नया इन्वेस्टर उस चीज़ को समझ नहीं पाता थो, थोड़ा सा, तो वो दिक्कत है थोड़ी सी, क्या कर सकते हैं उसमें। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताऊं, पुराने जो इन्वेस्टर है वो रिस्क को अच्छे से पहचानते हैं। नया इन्वेस्टर क्या है, इन सब चीज़ों को देखकर वो एकदम रिस्क मैनेजमेंट को ही भूल जाता है। तो मेरा कहना यही है, क्योंकि मैं इसलिए कह रहा हूं कि कुछ कमेंट्स आपने ये करे थे कि मैं मंडे को खुलते ही दस हज़ार ले लूँगा, इतने शेयर्स ले लूँगा, उतने शेयर्स ले लूँगा। आपका रिस्क आपके साथ, आपको पता ही नहीं है रिस्क मैनेजमेंट क्या कर रहे हो आप, ठीक है ना। ये थोड़ी सी टेंशन वाली बात है, इसीलिए अलर्ट करना भी मेरी जिम्मेदारी है आपको, शुरू से ही कर रहा हूँ, अभी भी कर रहा हूँ। रिस्क जितना ले सकें, आपकी पॉकेट जितना जवाब दे सके उतना ही लीजिए। ऐसा ना हो कि धक्का लगे तो आपका वो पूरा का पूरा ना वो पॉकेट ही बर्बाद हो जाए। इतना रिस्क नहीं लेना है किसी को, कोई भी स्टॉक हो, इतना रिस्क नहीं लेना है। जितना पॉकेट जवाब दे, दे, देती है आपकी, उतना ही रिस्क लीजिए, हद से ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं। रिस्क है वो है वगैरह वगैरह, वो थॉट्स जो चलते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन असल में जब चीज़ें होती हैं तब सब कुछ बिगड़ जाता है। तो आप इस बात को समझ रहे हैं, मार्क जुकरबर्ग ने क्या कहा वो वगैरह वगैरह, रिस्क लेना चाहिए, रिस्क लेना चाहिए, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट उन्होंने भी सीखा है, उसी के हिसाब से वो काम अभी भी कर रहे हैं, पहले भी करते थे। रिस्क कितना लेना चाहिए, रिस्क मैनेजमेंट। तो इन चीज़ों को समझिए। forensic audit के आने के बाद ऐसा नहीं होगा कि आपको यहाँ पर मौका नहीं मिलेगा खरीदने के लिए। मैंने उसमें भी बताया था कि आपको बीच बीच में मौका मिलेगा। forensic audit एक बार क्लियर हो जाए तब रिस्क लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। उससे पहले आप अनएक्सपेक्टेड रिस्क ले लेंगे तो अच्छी बात नहीं है। ये सब पुराना इन्वेस्टर जानता है, नया इन्वेस्टर नहीं जानता। तो नया इन्वेस्टर थोड़ा सा समझिए इस बात को, ज़रूरी है, ज़रूरी है, नहीं तो पछताएंगे आप, ठीक है ना। अगर कुछ इधर उधर कुछ हो गया ना, क्योंकि सेबी क्या देगा अभी किसी को मालूम नहीं है। हम लोग सिर्फ, हमने पहले ही कहा था कि अंदाजा हम लोग लगा सकते हैं, फाइनल हमारी तरफ से कुछ नहीं होगा, फाइनल जो करेगा वो सेबी करेगा। अब वो क्या करेगा वो अपने को नहीं पता, पीछे की चीजें हम समझकर एक अंदाजा लगा सकते हैं बस। तो इन सारी चीजों को गौर करा करिए, ऐसा नहीं है मैच्योर बनिए, मैच्योर इन्वेस्टर बनिए, ऐसे काम नहीं बनेगा। पैसा है, स्टॉक पैसा कमा के देगा, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अपने रिस्क को मत भूलिए। ज़्यादा हद तक यहाँ पर जो है ना कूदने की जरूरत नहीं, किसी भी स्टॉक है एक रिस्क मैनेजमेंट करिए, ठीक है ना। तो ये बातें अच्छी नहीं लग रही होगी, लेकिन ये बातें कठोर हैं, लेकिन एक असली बात है। आप अगर पढ़ने जाएंगे किधर भी तो आपको ये बताया जाएगा रिस्क मैनेजमेंट कितना होना चाहिए, तब जाके नया रिटेल इन्वेस्टर ना, आप जब दो तीन साल चार साल हो जाएंगे ना आपको मार्केट के अंदर, तब आपको पता चलेगा कि किस तरीके से काम करना चाहिए। अभी जो है पाँच साल से जो है मार्केट के अंदर उनको सब पता है कि कैसे काम होता है, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें देख रखी हैं, देखने से ही समझ में आता है कि होता क्या है। आप नए हो, आपने बहुत सारी चीज़ें नहीं देखी हैं, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ अलर्ट करना ज़रूरी है। अलर्ट मैंने कर दिया है, इन चीज़ों को मत भूलिए। सो उम्मीद है आप इस बात को यहाँ पर समझोगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अगर आप वीडियो को प्रॉब्लम कुछ पूछें, कुछ बताएं, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।